नमस्ते दोस्तों जी हाँ आप देख रहे हैं ये ओफिशल नोटिफिकिशन जो सत्र दोजार निस बीस राजस्तान आईटी एडमिशन का है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ राजस्तान में प्राइवेट और गॉर्मेंट आईटे कॉलेज में एडमिशन की इंफॉमिशन और प्रासिज के बारे में तो कंटीनिय रहे हमारे साथ और जुड़े रहे है वैकेंसी अड़ा यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको बताने चाहूंगा हमारे चैनल को लाइक करें शायर करें और सब्सक्र सरे वीडियो दोस्तों बात करते हैं राजस्तान गौर्वर्मेंट और आईटे कॉलेजेज में परवेस के बारे में और सबसे पहले आपको बिरना चाहूंगा कि इस वीडियो हम कौनसे टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे तो मैं बिंदो आपको एक बार बता देता हूं जिस चर्णों में कंप्लेट होती है उसकी भी चर्चा करेंगे कौनसी ट्रेड आपके लिए सरकारी और प्राइवेट जॉप्स में सायक करेगी और हेल्प करेगी और कौनसी लेने से आपको गौर्न्मेंट डॉक्री मिल जाएगी उसके बारे में भी चर्चा करेंगे और अन्य के लिए जो 30% पर्तिक ट्रेड में दिया गया है उसकी भी चर्चा करेंगे और होस्टल फैसलेटी और उसका जो शुलक है उसकी विवरन भी आपको बताएंगे और उनलाइन फॉर्म इसका कैसे बढ़ना है उसके बारे में भी जानकरी देंगे तो बने रही है हमारे साथ और सवाल का जवाब देना होता है जवाब देने के बाद में आपको हमारी और से एक जो आंस्वर मिलता है उस आंस्वर के आदार पर आपको इस्टड़ी मैटेरियल जो है वो हम दिलाते हैं आपको 20,000 का इस्टड़ी मैटेरियल आपको प्रोवैड किया जाता है सिरफ एक सव स्वाल का हमारे कमेंट्स में जाके आपको जवाब देना होता है तो सवाल है दोस्तों वर्तमान में वर्ल्ड कप 2019 जो अभी चल रहा है वो किस देश में खेला जा रहा है इसके लिए दोस्तों आपका option number 1 रहेगा इसमें देख सकते हैं लिस्ट में कौन सा answer है वो आप हमें comments box में लिख कर जरूर बतावे और lucky winners को मिलेगा 20,000 का steady material जो आपको help करेगा आने वाले सभी बर्तियों के लिए तो चलते हैं आगे और बात करते हैं दोस्तों इसके official notification पर चलते हैं देख सकते हैं कोशल नियोजन एं उद्यमिता विबाग राजस्तान कोशल नियोजन एं उद्यमिता विगा राजस्तान देख सकते हैं दोस्तों यह 17.5.2019 का notification निकलाए यह आप देख सकते हैं यह notification की date जो दी गई है राजगे private ओद्योगी परक्षिशन संस्थानों में परवे सेथी सूचना परवे सत्र तूठाव जन नाइंटीन में अगस्त का है जो आप देख सकते हैं इदर और 17.5.2019 में राजगी ओद्योगी परक्षिशन संस्थानों ITI में राजगी व्यवसाइक परिशद NCVT जो है वो और दूसरा जो होता है SCVT यह जो state level पर और national level पर दो है इसके बारे में तो बात करते हैं आगे और SCVT और राजगी व्यवसाइक परिशद NCVT के अंतरगद दिम्न व्यवसाओं में परवेश और प्रवेश परिशद के जाते हैं दोस्तों इसके आवेदन सुरू हो चुके है और आवेदन की details जो आप नीचे देख रहे हैं इसके आवेदन जो है वो 14 जून 2019 से चालू हो चुका है तो आप फॉर्म जल्दी से जल्दी फिल अप करें ताकि इसका सर्वर्स लो होने से पहले है और इसके अंतिमतिती जो है वो है 15 जूलाई 2019 एक मैने के लिए आवेदन खुला है और इसके फॉर्म बरे जा रहे हैं और अगर आप कहीं से नज़ते की एमितर पर जाकर भी इसका form fill up कर सकते हैं ताकि वो ज्यादा बेहतर जानकरी देकर आपका यह form fill up कर सकते हैं और यह सुनरा मोका है साल में एक बार आता है ऐसा नहीं हो कि जल्दवाजिम गलं form fill up हो जाए और problem create हो जाए तो आगे बढ़ते ह हैं ये फॉर्म जो है वो पनरा साथ दो जार उन्निस तक बरे जाएंगे और इमित्र से बर सकते हैं और इसके आयू सीमा जो है वो आप देख सकते हैं एक अगस्त दो जार उन्निस को चौदा वर्स यह 14 वर्स अदिक होनी जरूरी है मिनिमम कॉलिफ जो एज है वो है 14 यर इससे कम है अगर आपकी एज है तो आप फॉर्म फिलफ नहीं कर सकते हैं तो इस तरह से यह important information है और education से रे लेटर अगर आपको जानकरी चाहिए तो आप देख सकते हैं इसमें देख सकते हैं हालांकि मैं इसकी पूरा विर्वन इस वीडियो में बताऊंगा आप कहीं नहीं जायेगा लेकिन इस पर भी आप विस्तत जानकरी इसके बारे में official notification डाउनलोड करके देख सकते हैं official notification के लिए आगे चलते हैं और बात करते हैं दोस्तों इसका पूरा विर्वन जो मैंने आपको बताए हैं उसमें चलते हैं और देखते हैं ये इसका official notification है राज की प्राइवेट ओदूगी पक्सिंशन साउननों में केंद्रिकत online परवेश तो चलो दोस्तों बात करते हैं इसमें परवेश के लिए सामनी सूचना और आविद्धन पर करिया तो दोस्तों बात करते हैं केंद्रिकत online परवेश की संपून पर कर जो आठवी 10, 10, 10 वी और 12 उत्यन योगेता वाले वेवसाह है है तो की जाएगी और आविद्धन जो कर बरके आपका complete करेंगे और इसका ये जो 100 रुपे चार्ज हैं वो विबाग लेगा इसकी प्रूइप प्रोसेसिंग के लिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में और जानकर आपको बता दें कि राजगे पूर्दकिक प्रक्षिशन संस्थानों में किसी भी विवसाइ में 5 या 5 से कम प्रक्षिशनार्टों के परवेश होने पर वो विवसाइसेंचलित नहीं किया जाएगा या परवेशित प्रक्षिशन उनको उनके ये आप हमारी यूज़की नहीं है अगर कॉलेज में 5 से कम का एड्मिशन हो जाता है किसी ट्रेड में तो उस ट इससे ज्यादा होनी चाहिए अब दोस्तों बात करते हैं प्रात्मिक्ता की ये आउट ओफ राजस्तान से अगर आप बिलोंग करते हैं आपको किस तरीकी की बैनिफिट अगर मिलता है या कैसे रहेगा वो आप देख सकते हैं याँपर देखिए जो राजस्तान से 8 वी दस क्लास पास कर रखी उनको प्रात्मिक्ता मिलती है चाहे वो आउट ओफ राजस्तान का हो या कैसे भी हो अगर उन्होंने टेंथ ट्वल्थ या एर्थ राजस्तान में पास किया है तो उनको प्रात्मिक्ता मिलेगी या राजस्तान का मूल निवासी है तो उनको प्रात्मिक्त तो भी उसको प्रात्मिक्ता दी जाएगी तो इन सभी category वालों को पहले प्रात्मिक्ता में admission मिलेगा इसके बाद next जो कि इनको admission मिलेगा दित्य चरण में वो है जो आउट आफ राजस्तान से belong करते हैं और उनका यहाँ पर किसी से कोई लेना देना नहीं है कोई link नहीं है उन जो प्रात्मिक्ता कैसे आरक्षन है वो इसमें विवरंड दिया गया है इस तरह से सभी सीटों में आरक्षन का प्रावदाने आप देख सकते हैं और इसके official notification को भी डाउनलोड करके देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोस्तों इसमें यह सेनी आरक्षन का जो विवरंड दिया गया है वो आप सब जानते हैं इसमें common विवरंड है और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके यह मेलाओं के आरक्षन की बात करते हैं 30% जो 37 आरक्षन दिया गया है 30% 37 आरक्षन है इसमें वो आप देख सकते हैं ये 30% पर्तिक ट्रेड में सभी महिलाओं को दिया जाएगा तलाक सुधा विद्वा सभी महिलाओं को इसमें आरक्षन दिया जाएगा ये 30% आरक्षन की बात की और इसमें आरक्षन का विवर्ण है सभी परकार का जो आप देख सकत हैं इनके जो अंतरगत जी इनके कोटे के अंतरगत जो एडमिशन लेता है उनको फिर्स्ट चरण में एडमिशन दिया जाता है यानि कि आप ओनलाइन फर्म बढ़ते हैं उसे पहले से इनको एडमिशन मिल जाता है इनकी कुछ percentage के आदार पर counseling के आदार पर admission दिया जाएगा तो दित्य चरण में आप जो form online fill up करेंगे जिसे आपका किसी से कोई link नहीं है किसी के थ्रू admission नहीं लेंगे direct admission होगा उसके लिए ये दित्य चरण होगा दित्य चरण के बाद में ये complete होने के बाद मैं आपको reporting करनी होती है जैसे आपको message आता है या आपका number आ जाता है merit या एक दिन fix होता है उस दिन counseling होती है उससे दिन आप जाते हैं तो list लगती है college में उसमें आपके percentage के आदार पे ranking बनती है उस ranking के आदार पे आपको बुलाया जाता है और document चेक किये जाते हैं document चेक होने के बाद में आपका admission fix कर दिया जाता है तो reporting परकरिया होने के बाद में अगर आपको college allotment हो गया और आपको लग रहा है कि मुझे इस college में admission नहीं लेके जोदपुर में भी खाली है जेपुर में खाली है राजस्तान की किसी भी district में अगर seat खाली पड़ी है और आपको जानकारी मिलती है और आप चारेक वहाँ आपका admission हो जाए और admission आमने कहीं और college में हो गया है तो आप upward moment करके भी उसको change कर सकते हैं उसके आदार पर आपको merit का आदार पर आपको परविश्वा मिल भी सकता है अफ़र्ड मूवमेंट जो है वह तरते चरण से पहले होता है फर्स्ट काउंसलिंग के जो जस्ट बाद में अफ़र्ड मूवमेंट होता है उसके बाद दित्ती काउंसलिंग होती है तो फर्स्ट काउंसलिंग में अगर किसी कॉलेज में खाली सीट है तो वहाँ परविश्ट ले सकते हैं वहाँ फरम फिलप वापस कर सकते हैं वोटिंग किसम है उन सीटों के लिए उन्हीं वापस कैंडिडियर्स को बुलाया जाता है जो उनको सीट नहीं मिल पाई थी कॉलेज एलोट्मेंट नहीं हो पाई था तो इस तरह से ये आईटाइडमेशन की पूरी प्रॉसेश है दोस्तों और ये होस्टल फैसलिटी जिसके बारे में आपको बदाना चाहूंगा ये तो सुल्क चार्ज है ये आपको सुल्क गॉर्मेंट कॉलेज में देना होता है माफ कीजिएगा मिस वर्ड्स यूज हो गया और ये अगर गॉर्मेंट आईटाइडमेशन लेना है तो इस तरह से ये सुल्क आपको देना होता है 1,050 and 2,400 रुपी जो है टोटली मिलाके आपको यह होता है 304,50 ये आपको पे करना होता है गोर्मेंट कॉलेज में और प्राइवेट के लिए अलग से चार्ज होता है ज़्यादा चार्ज होता है प्राइवेट के लिए तो इस तरह से ये च्छे माँ के पार्टिक के मवदी में आपको बारा सो बारा सो करके आपको सुल्क दे सकते हैं टुकडों में और ये चात्रवास के लिए सुल्क जो है आप देख सकते हैं ये पूरा विरोन चात्रवास के लिए हैं इतना चार्ज जो चात्रवास के लिए लगता है वो देख सकते हैं और प्राइवेट कॉलेज़ों के लिए शुल्क निदान है वो अलग से हैं तो इस तरह से ये आप ऑफिशन नोटिफिकेशन पर जाके सारी सीट्स देख सकते हैं किसकी क्या सीट है और दोस्तों बनाना चाहूंगा एलक्तिकल है है फीटर है टरनर है कलीटर है ये जो ट्रेडजें ये गौनलन में बनदत करेंगी गर्म नौक конт act करेंगी कि लिए और एगर आपको फर्म online Philip करने की जानकरी देखनी है तो भी आप देख सकते हैं दोस्तों वो आपको बता देता हूँ government नौकरी के लिए आपको ये जो trade हैं वो काफी important रहेगी और online forum Philip का जो process है वो आपको बता देता हूँ दोस्तों वो भी आप देख सकते हैं online forum आपको इमित्र की साइड पर जाके ये आएसे सो लॉगिन करके इस तरह से आप admission के लिए ये online form है ये online form की जो परकरी हैं ये पूरी आप देख सकते हैं ये आपको अलग से एक वीडियो बना के बताऊंगा ये पूरा procedure है इसका तो दोस्तों ठैंक यू पर वाचिंग आवर चैनल वेकेंसी अड़ा और इसी तरह से और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर continue रहे हैं और सवाल का जवाब देना ना बुलें ताकि आपको 20,000 का जो है study material मिल जाए धन्यवाद दोस्तों support करने के लिए प्लीज हमारे चैनल को like करें, share करें, comments करें और online IT firm कैसे fill up करता है इसका वीडियो आपको इसके link में भेज देता हूँ